नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से लेकर आया हूं बहुत ही अच्छी मोरल स्टोरी जो आपको जरूर पसंद आएगी। आज की स्टोरी के टाइटल में ही आपको नया वर्ड मिलने वाला है, नया प्रोनाउंसिएशन, यानी कि उसका प्रोनाउंसिएशन आपको अलग लगने वाला है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगने वाला है। तो इसलिए हम स्टोरीज वगैरह translation करते हैं ताकि आपको नए नए वर्ड्स की मीनिंग पता चल सके, उसका प्रोनाउंसिएशन, उसका उच्चारण क्या है वो समझ आ सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है BORROWED GRANDEUR। बोरोड, बोरो यानी क्या होता है? उधार लेना। तो बोरोड यानी उधार लिया हुआ, उधार लिया हुआ। ग्रेंजर, देखिए ग्रेंजर, ग्रैंडियर ऐसे कुछ भी अलग से अपना नहीं पढ़ेंगे, स्टार्टिंग में ऐसे ही होता है, लेकिन इसे ग्रेंजर कहते हैं, ग्रेंजर, ठीक है। ग्रेंजर यानी होता है शान, यानी उधार का शान, उधार में लिया हुआ शान और शौकत, उसे हम BORROWED GRANDEUR कहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पसंद आने प्लीज आप लोग लाइक करेंगे। सबसे पहला सेंटेंस देखते हैं। It was evening. It was यानी ये था, इवनिंग यानी शाम, यानी कि शाम हो गई थी या शाम का समय था, ऐसे आप translation कर सकते हैं। It was evening, शाम हो गई थी। The sun was about to set. The sun सूरज, क्योंकि सूरज है, चंद्रमा है, या कोई नदी का नाम है, कोई ग्रंथ का नाम है, उसके आगे द लगता है, आपको पता है। The sun was, Suraj, was यानी था, अबाउट टू, अबाउट टू यानी कुछ चीज होने ही वाला रहता है तो अबाउट टू का यूज करते हैं। अबाउट टू रन, दौड़ने ही वाला था, है ना, दौड़ने ही वाला हूं या दौड़ने ही वाला था, ऐसे। तो अबाउट टू यानी कुछ चीज करने ही वाला है या कुछ चीज करने ही वाला था, तो हम अबाउट टू का यूज करते हैं, ठीक है। The sun was about to, सूरज क्या होने वाला था? सेट। सेट का मतलब होता है डूबना, अस्त होना। तो सूरज डूबने ही वाला था, ऐसे होगा, सूरज अस्त होने ही वाला था या सूरज डूबने ही वाला था। इन द, इन यानी में, ठीक है, द इसे होराइजन पढ़ते हैं, ठीक है। बहुत से लोग होरिजन ऐसे पढ़ रहे होंगे, लेकिन होराइजन इसका एक्चुअल और सही मीनिंग है, प्रोनाउंसिएशन है। होराइजन, होराइजन का मतलब क्षितिज, क्षितिज यानी हम बोल सकते हैं कि स्काईलाइन, जो आसमान और वो बादल जो रहता है ना, उसके बीच में स्काईलाइन दिखता है, जहां सूर्यास्त सूर्योदय हमको दिखता है, उसे क्षितिज कहते हैं, होराइजन। तो सूरज क्षितिज में डूबने ही वाला था। White clouds, white clouds, white यानी सफेद, क्लाउड्स, क्लाउड यानी बादल, क्लाउड्स यानी बादल, बहुत सारे बादल। तो सफेद बादल फील्ड, फील्ड यानी भर गए थे। द ब्लू स्काई, नीले आसमान में, इन द वेस्ट, इन यानी में, द वेस्ट, वेस्ट यानी पश्चिम। तो इसका मतलब क्या होगा? पश्चिम में सफेद बादलों ने नीला आस का आसमान भर दिया था, फील्ड भर दिया था। तो पूरा पश्चिम दिशा में सफेद बादल से भरे हुए थे। तो क्लाउड यानी बादल, स्काई यानी आसमान। बहुत से लोग आसमान बादल दोनों को एक ही मानते हैं, लेकिन ऐसे नहीं है, दोनों अलग है। अब यहां तक क्लियर हुआ। अब क्या हुआ उसके बाद?
The golden rays of the setting sun, the golden rays, golden है सुनहरा, रेस यानी किरणें, सुनहरी किरणें, ऑफ यानी की, किसकी, द सेटिंग सन यानी डूबता हुआ सूरज, डूबते हुए सूरज की सुनहरी किरणें, फील्ड द क्लाउड, फील्ड यानी भर दिया था, द क्लाउड्स बादलों को, विथ यानी से, a variety, a variety, variety यानी बहुत प्रकार के, विविध प्रकार के, उसे वैरायटी बोलते हैं, ठीक है, उसे वैरायटी कहते हैं। तो बहुत प्रकार के, ऑफ कलर्स यानी रंगों के, बहुत प्रकार के रंगों से बादलों को भर दिया था। यानी बादल तो भाई सफेद होते हैं या काले होते हैं, लेकिन जो डूबता हुआ सूरज की सुनहरी किरणों से बादल एकदम अलग-अलग कलर के रंग बिरंगे दिख रहे थे। ये तो आपने देखा ही होगा, तो रंग बिरंगे दिख रहे थे बादल। अब क्या हुआ, Down on the earth, down यानी नीचे, ऑन द अर्थ, ऑन यानी पर, द अर्थ धरती पर नीचे। अब धरती पर नीचे क्या हो रहा है इसके बारे में बताया गया है। The wheat fields, the wheat यानी होता है गेहूं के खेत, वीट फील्ड्स यानी गेहूं के खेत। Swayed in the cool evening breeze, swayed, swayed यानी बहना भी होता है और हम ऐसे लहराने को भी स्वेड कहते हैं, है ना, यानी लहराते थे। इन यानी में, the cool evening breeze, cool यानी ठंडी, इवनिंग यानी शाम की, ब्रीज यानी हवा का जो झोंका होता है ना उसे ब्रीज कहते हैं, ठंडी हवा का झोंका को ब्रीज कहा जाता है, हवा की जो लहरें चलती है उसे। तो क्या हुआ, नीचे धरती पे जो गेहूं के खेत वो क्या हो रहे थे, वो लहराए किसमें, ठंडी ठंडी हवाओं से। Colourful butterflies fluttered over the crops, colourful रंग बिरंगे, बटरफ्लाइज तितलियां, फ्लटर्ड, फ्लटर्ड यानी होता है फड़फड़ाना, ऐसे बोलते हैं, लहराने को फ्लटर्ड कहते हैं। लेकिन अब तितलियां तो फड़फड़ा रही थी तो फड़फड़ाना, तो रंग बिरंगी तितलियों क्या करी, फड़फड़ाई उन्होंने। कहाँ फड़फड़ाए उन्होंने, ओवर द क्रॉप्स, ओवर यानी ऊपर, द क्रॉप्स, और वो क्या करी उन्होंने, फसलों के ऊपर फड़फड़ाई, तितली फड़फड़ाई वहां पे। अब फड़फड़ा रही थी ऐसे तो नहीं बोलेंगे, एक्चुअल मीनिंग वैसे है, आईएनजी फॉर्म कहीं पे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का नहीं दिया है या पास्ट का, रहा था रही थी यूज नहीं करेंगे, तो तितलियां फड़फड़ाई। अब क्या हुआ, सडनली अचानक से, one of them looked up, one of them यानी उनमें से एक, वन ऑफ देम उनमें से एक, यानी उनमें से एक तितली क्या की, लुक्ड अप, लुक्ड यानी देखी, अप यानी ऊपर, ऊपर देखी, टुवर्ड्स, टुवर्ड्स यानी होता है की ओर, द स्काई यानी आसमान की ओर ऊपर देखी, उसमें से एक तितली ने, एंड सॉ और देखा, अब ऊपर देखने के बाद उसने देखा, क्या देखा, द कलरफुल क्लाउड्स रंग बिरंगे बादलों को, floating above and said, floating, floating यानी होता है तैरना, बोलेंगे सर स्विम यानी तो तैरना होता है, लेकिन स्विमिंग यानी क्या होता है, आप तैरते तैरते आगे जाते हैं तो स्विम कहते हैं। फ्लोट यानी एक ही जगह तैरते हैं, जैसे आप किसी मान लीजिए ठहरा हुआ पानी या स्विमिंग पूल है, वहां पे पानी तो लहरा नहीं रहा, शांत है, वहां पे एक मान लो लोटा को रख दिया, गंजी को रख दिए, कुछ बर्तन को रख दिए, बॉटल को, तो एक ही जगह मान लीजिए तैर रहा है ऊपर में, उसे फ्लोटिंग कहेंगे। लेकिन आप तैरते हुए आगे जा रहे हो तो उसे हम क्या कहेंगे, स्विमिंग। यदि कोई जानवर कोई आदमी तैर रहा है तो स्विमिंग कहते हैं। फ्लोटिंग यानी उसके ऊपर एक जगह ही ऐसे तैरना उसे फ्लोटिंग कहते हैं। तो बादल तैर रहे थे, अबो, अबो यानी तो ऊपर, एंड सेड और कहा, तो रंग बिरंगे बादलों को ऊपर तैरते हुए देखा और कहा, आह, आ यानी ऐसे आह आवाज निकलता, अरे वाह, ऐसे उसे आह बोलते हैं। लुक अप देयर, है ना, वहां देखो, है ना, वहां ऊपर, वहां देखो या ऊपर देखो, ऐसे होता है। देयर का यूज आप इंट्रोडक्टिव के लिए यूज करते हैं। वहां देखो, ब्यूटीफुल फेरीज, ब्यूटीफुल है सुंदर, फेरीज यानी होती है परियां, सुंदर परियां आर डांसिंग नाच रही हैं। इज एम आर के साथ आईएनजी फॉर्म, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। सुंदर परियां नाच रही है इन द स्काई, आसमान में। तो भैया तितलियों ने ऊपर देखा और बोल रहे हैं बादलों को देखकर रंग बिरंगे, अरे देखो सुंदर परियां आसमान में नाच रही है, ये बोल रहे हैं तितलियां देखकर। अब बादल क्या देख रहे हैं देखिए, the clouds floating in the sky, बादल फ्लोटिंग यानी तैरते हुए, इन द स्काई आसमान में तैरते हुए, लुक्ड डाउन, लुक्ड यानी देखा, डाउन यानी नीचे, ऑन द अर्थ धरती पर नीचे देखा। दे सॉ, दे यानी वे या फिर उन्होंने, उन्होंने देखा, सी सॉ सीन तो सेकंड फॉर्म सॉ का यूज करेंगे। उन्होंने देखा द बटरफ्लाइज, तितलियां, सॉ द बटरफ्लाइज यानी तितलियों को देखा, एंड फाउंड, फाउंड यानी पाया, और क्या पाया, their lovely and colourful wings, उनके लवली यानी सुंदर, एंड और कलरफुल रंग बिरंगे, विंग्स यानी पंखों को, विंग यानी पंख, विंग्स यानी पंखों, बहुत सारे पंखों को। इंफीरियर, अभी इंफीरियर क्या चीज है, इसका मतलब होता है इंफीरियर का मतलब नीचा दिखाना। To their own beauty, to their उनका, ओन ब्यूटी खुद के, यानी वो क्या बोल रहा है कि ये जो पंख रंग बिरंगे जो पंख है ये उन्हें खुद को नीचा दिखा रही है। ये क्या कर रहा है, घमंड है उनको, उनको लग रहा है वो तितलियों के पंख को देखते हैं रंग बिरंगे और उसको ही नीचे सोच रहे हैं। वो लोग सोच रहे हैं अरे इसकी सुंदरता को तितलियां के पंख खुद नीचा दिखा रही है ना, अपने आप को ही महान सोच रहे हैं। देखिए द प्राउड क्लाउड्स कंसीडर्ड, द प्राउड यानी होता है अहंकारी, घमंड में जो आता है उसे प्राउड बोलते हैं। क्लाउड्स अभिमानी बादलों ने, कंसीडर्ड, कंसीडर्ड यानी माना, मान लेने को कंसीडर्ड कहते हैं। अभिमानी बादलों ने माना द बटरफ्लाइज यानी तितलियां, इंफीरियर यानी नीचा दिखा रही हैं, यानी नीचे हैं, इंफीरियर नीचे है, टू देम यानी उनसे। वो लोग क्या माने उन्होंने, उन्होंने माना कि ये जो तितलियां हैं वो उनसे भी नीचे है, सुंदरता में हमसे भी कम है, उसे इंफीरियर कहते हैं, अपने से कमतर आंकना उसे इंफीरियर कहते हैं। तो ये भी नया वर्ड है। तो उसे अपने से कम आंका कि अरे तितलियां तो हमसे कम सुंदर है। But the butterflies had their own colours, लेकिन द बटरफ्लाइज तितलियों के पास, हैड यानी था, देयर यानी उनका या अपना, ओन यानी खुद का, कलर्स यानी रंग, लेकिन तितलियों के पास उनका खुद का रंग था। ये तो आपको पता है ना, बादलों का रंग कहाँ से तो मिला था उन्हें।
सूरज था तब तक रंग था, और तितलियों को तो खुद का उनका रंग मिला हुआ था। ये देखिए, देखिए कैसे घमंडी दिखी रहे चेहरे से, ऐसे चित्र बनाते हैं पता चल जाता है। ये बिल्कुल घमंडी, ये भी घमंडी दिख रही है, थोड़ा बेवकूफ़ दिख रहा है। ये देखिए बटरफ्लाई को देख रहे हैं और अपने ही आप को महान समझ रहे हैं कि हम ही है बस, बाकी कोई कुछ नहीं है। अभी यहाँ पर ही उदास क्यों हो गए, देखिए अभी घमंडी थे, अभी उदास क्यों हो गए तितलियों को देखकर, अभी आपको पता चल जाएगा। चलिए लास्ट पैरा, लास्ट ये पेज बचा हुआ है, थोड़ा सा ही है। The cloud had borrowed their colours, the clouds यानी बादलों ने, हैड बोरोड, हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगा हुआ है, यानी कि लिया था, दिया था, चुका था, चुकी थी, पास्ट परफेक्ट टेंस। बादलों ने उधार लिया था। देयर कलर, देयर यानी उनका होता है, अपने के लिए भी देयर यूज करते हैं, अपने रंगों को या उनके रंगों को उधार लिया था। फ्रॉम यानी से, कहां से या किससे, the rays of the setting, the rays यानी किरणों से, ऑफ यानी के, द सेटिंग सन यानी डूबते हुए, है ना, सूर्यास्त होते हुए, डूबते हुए सूरज से, सूरज की किरणों से अपना रंग बिरंगा, अपना रंग उधार लिया था। ये बादलों का तो खुद का कलर नहीं था, तितलियों का खुद का कलर था, इन्होंने डूबते हुए सूरज के कलर उधार लिया हुआ था। How long would those colours last, how long यानी कितना लंबा, कितना ज्यादा, वुड यानी होगा, दोज यानी उन, है ना, कलर्स यानी रंग, रंगों का लास्ट, लॉन्ग लास्ट मतलब होता है कितने ज्यादा देर चलना, उसे लॉन्ग लास्ट बोलते हैं। तो हाउ लॉन्ग यानी कितने ज्यादा इनका रंग चलेगा, यानी कितना देर तक इनका रंग रहेगा। The sun was setting gradually, the sun सूरज, अब वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म तो रहा था, रही थी, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। सूरज धीरे धीरे डूब रहा था, ग्रेजुअली, ग्रेजुअली नहीं पढ़ेंगे, ग्रेजुअली ज ऐसा उच्चारण होता है, यानी कि धीरे धीरे, ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे, सूरज धीरे धीरे डूब रहा था। वैसे सेट यानी होता है अस्त होना, लेकिन नॉर्मल भाषा में आपको सिखा रहा डूब रहा था। Its light also became dimmer, its यानी उसका, है ना, लाइट यानी रोशनी, ऑल्सो यानी भी, बिकेम यानी बिकेम यानी कुछ चीज होना, क्या हो रहा था, डिमर, डिमर यानी कम होना, उसका लाइट भी कम हो रहा था। किसका, सूरज की रोशनी भी कम हो रही थी। The colours of the cloud, the colours यानी रंग, ऑफ द क्लाउड बादलों के रंग, वर यानी थे, क्या हो रहे थे, ऑल्सो फेडिंग, वर के साथ भी एनजी फॉर्म रहा था, रही थी, ऑल्सो यानी भी, फेडिंग यानी फीके पड़ रहे थे, बादलों के रंग भी फीके पड़ रहे थे। सूरज की रोशनी कम हो रही थी तो इनके भी रंग फीके पड़ रहे थे, तो फेड होना यानी फीका पड़ना, फीके पड़ रहे थे। With the setting sun, with यानी साथ में, द सेटिंग सन डूबते हुए सूरज के साथ उनके रंग भी फीके पड़ रहे थे। The butterflies looked at the fading colours of the cloud, the butterflies तितलियों ने, लुक्ड देखा, एट यानी पर, किस पर, फेडिंग कलर्स यानी फीके पड़ते हुए रंगों को, ऑफ द क्लाउड्स, बादलों के फीके पड़ते हुए रंगों को देखा। हाउएवर, हाउएवर यानी हालांकि, their own colours were the same, their यानी उनके, ओन कलर्स यानी उनके खुद के रंग, वर यानी थे, द सेम यानी वैसे ही, एज बिफोर, एज बिफोर यानी जैसे पहले थे, बिफोर यानी पहले, जैसे पहले थे वैसे ही सेम यानी वैसे ही बिल्कुल अभी भी थे। बादलों का रंग फेड हो रहा था, लेकिन तितली के रंग जैसे पहले थे ना सुबह, वैसे अभी भी उनके रंग थे, उनके रंग फेड नहीं हो रहा था। आफ्टर ऑल, आफ्टर ऑल यानी आखिरकार, they had colours of their own, they had यानी उनके पास है, हैड यानी किसी के पास कुछ चीज होना, उनका है, कलर्स यानी रंग, उनका रंग, ऑफ देयर ओन यानी खुद का, उनका खुद का रंग है, उनके पास खुद का रंग है। बट द क्लाउड्स ओन, लेकिन बादलों ने ओन यानी अपनाया था, देयर कलर्स यानी अपना रंग, टू द सन, और बादलों ने अपना रंग सूरज से अपनाया था, यानी सूरज से उसे रंग मिला हुआ था। The clouds looked beautiful, the clouds यानी जो बादल थे, लुक्ड यानी वो दिखते थे, क्योंकि लुक्ड पास्ट टेंस से दिखते थे, ब्यूटीफुल सुंदर, बिकॉज ऑफ क्योंकि, देयर बोरोड कलर उनके मांगे हुए उधार के रंगों के कारण, एंड और, येट अभी भी, येट यानी अभी भी, they were proud of their beauty, फिर भी, येट यानी फिर भी, दे वर प्राउड उन्हें घमंड था, वर यानी थे, उन्हें घमंड था, ऑफ देयर ब्यूटी, ऑफ यानी का, देयर यानी उनके, ब्यूटी यानी सुंदरता, अपनी सुंदरता पर उन्हें अभी भी फिर भी घमंड था, जबकि उनका उधार का रंग था। बट व्हाट वुड हैपन, लेकिन क्या होता, सॉरी क्या होगा, व्हाट वुड हैपन यानी क्या होगा, हैपन यानी कुछ चीज होना, वुड यानी होगा, व्हाट यानी क्या, क्या होगा, टू देम यानी उनके साथ, व्हेन जब, the sun had set, the sun Suraj, had set यानी डूब डूब चुके हो, मतलब डूब जाएगा, ठीक है, द सन हैड सेट यानी क्या होगा जब सूरज डूब गया, तब क्या होगा। सून जल्दी ही, द सनसेट, ठीक है, वुड का यूज किया गया तो क्या वुड होगा, उसी के साथ ही सेंटेंस लगाना, क्या होगा जब सूरज डूब जाएगा, क्योंकि वुड का यूज यहाँ पे किया हुआ है। सून, सून यानी जल्दी ही, द सनसेट सूरज अस्त हो गया, सनसेट यानी अस्त हो गया, सूरज डूब गया। It grew dark, it grew dark यानी होता है अंधेरा हो गया, ग्रू यानी वैसे तो बढ़ना होता है, अंधेरा छा जाना, ग्रू डार्क यानी अंधेरा छा गया यानी अंधेरा हो गया, अंधेरा हो गया। द क्लाउड्स बादल, टू यानी भी, बादल भी, बिकेम डार्क, बिकेम यानी हो गए, डार्क यानी अंधे अंधेरा, बादल भी अंधेरे हो गए यानी काले हो गए, बादल भी अंधेरे हो गए, उनका भी रंग मतलब रोशनी कम हो गई जैसे सूरज अस्त हुआ, क्योंकि उसी से तो चमक रहे थे। देयर BORROWED कलर, उनके बोरोड यानी मांगे हुए उधार के रंग, हैड फेडेड, हैड के साथ फेडेड यानी फीके हो चुके थे या फीके हो गए थे, चुका था चुके थे, गया था गए थे, पास्ट परफेक्ट, उनके मांगे हुए रंग फीके हो चुके थे। दे नाउ रियलाइज, दे यानी उन्हें, नाउ यानी अब, रियलाइज यानी उन्हें अब एहसास हुआ, रियलाइज एहसास हुआ, दैट की Their beauty was, उनकी सुंदरता, वॉज यानी थी, क्या थी उनकी सुंदरता? मोमेंट्री, मोमेंट्री का मतलब होता है क्षणिक, अस्थायी, कुछ समय के लिए। उनकी सुंदरता अस्थायी थी, क्षणिक थी, कुछ कुछ पल के लिए थी। बिकॉज क्योंकि इट वॉज बोरोड, ये उधार का था। दे वर अशेम्ड, दे यानी वे, वर यानी थे, अशेम्ड यानी शर्मिंदा, वे शर्मिंदा थे, ऑफ यानी का या से, देयर फॉल्स प्राइड, देयर यानी अपने, फॉल्स यानी झूठी, प्राइड यानी अभिमान, घमंड, अपने झूठे अभिमान से वे शर्मिंदा थे, झूठे घमंड से शर्मिंदा थे। The butterfly still looked as beautiful as, the butterflies तितलियां, स्टिल यानी अभी भी, स्टिल यानी अब तक, अभी भी उसे स्टिल कहते हैं, अभी तक लुक्ड दिखते थे, as beautiful as, as beautiful as यानी कि जितनी सुंदर, एवर यानी हमेशा की तरह, in their own colour, in यानी में, देयर यानी अपने या उनके, ओन यानी खुद के, कलर्स यानी रंगों में, यानी हमेशा की तरह अपने रंगों में पहले जितनी सुंदर थी उतनी सुंदर अभी भी दिख रही थी। देखिए तितलियां हो गए यहाँ पे स्टोरी का एंड, यानी तितलियां जैसी थी वो अभी भी वैसी ही दिख रही थी। सूर्य सूर्यास्त होने से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि उनका तो खुद का ही रंग था, लेकिन बादलों का जो सुनहरा रंग था वो तब तक था जब तक सूरज की रोशनी थी, क्योंकि सूरज की रोशनी से ही इन्होंने उधार लिया हुआ था। समझ गए ना, उधार लेना यानी सीधी सी बात है कि ये खुद का कलर नहीं था, सूरज जब तक सूरज की रोशनी थी तब तक इनका रंग था, जब अस्त हो रहा था तो रंग बिरंगे दिख रहे थे तो घमंड था, जैसे ही सूर्यास्त हुआ इनका रंग चला गया, यानी सूरज के साथ रंग भी चला गया, तो इनका जो झूठा अभिमान था वो टूट गया, क्योंकि जो खुद का होता है वो लॉन्ग लास्ट होता है, हमेशा चलता है, लॉन्ग लास्टिंग बोलते हैं ना, हमेशा चलने, लंबा चलने वाला, तो वो लंबा चलता है, हमेशा रहता है। लेकिन उधार का लिया हुआ आज अपने पास है, कल तो देना ही होगा या सामने वाला छीन लेगा। तो इस प्रकार से हमें यही शिक्षा मिलती है कि कभी भी हमें उधार की चीज़ों पे या दूसरे से मांगी हुई चीज़ों पे कभी भी गर्व नहीं करना चाहिए, घमंड नहीं करना चाहिए। जो खुद का है, है ना, जो अपना खुद का है उस पर ही हमें गर्व होना चाहिए। तो ये थी आज की स्टोरी, आपको कैसे लगी, नए नए वर्ड्स की मीनिंग पता चला है कि नहीं, आपको स्टोरी कैसे लगी, इसके अलावा आपको प्रोनाउंसिएशन कैसे लगा और डिटेल में समझाने का तरीका कैसे लगा। यदि आपको थोड़ी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।